हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास फोर्थ हिंदी का चैप्टर नंबर इलेवन Padhakku ki Sujh। एक Padhakku बड़े तेज थे, तर्कशास्त्र पढ़ते थे, जहाँ न कोई बात वहाँ भी नई बात गढ़ते थे। यानी कि यहाँ पर जो Padhakku है वो कौन है? यहाँ पर एक आदमी है जिसका नाम Padhakku है। वो बहुत ही तेज थे, यानी कि जो Padhakku नाम का एक आदमी था वो क्या था? बहुत ही तेज था, बहुत ही चतुर था। तर्कशास्त्र पढ़ते थे, यानी कि वो क्या पढ़ते थे? एक शास्त्र पढ़ते थे जिसमें हर एक बात का तर्क होता था, यानी कि हर एक बात के बारे में उन्हें पता होता था। वो बहुत ही तेज थे, दिमागदार थे। जहाँ ना कोई बात वहाँ भी नई बात गढ़ते थे, यानी कि जहाँ पर कोई भी बात नहीं होती थी वहाँ पर वो अपनी कोई ना कोई नई बात बना देते थे। एक रोज़ वे पड़े फिक्र में समझ नहीं कुछ पाए, बैल घूमता है कोल्हू में कैसे बिना चलाए। एक दिन क्या हुआ, जो Padhakku थे वो पड़े पड़े फिक्र में ये समझ ही नहीं पाए, समझ ही नहीं पा रहे थे, कुछ उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि बैल जो है वो कैसे घूमता है कोल्हू में बिना किसी के चलाने पर, यानी कि जो बैल है वो कोल्हू में बिना किसी कह के कहे या बिना किसी के चलाए कैसे अपने आप घूमता है। तो वो एक दिन ये सोचने में फिक्र में पड़े थे, ये सोचते सोचते, लेकिन उन्हें कुछ समझ नहीं आया। कुछ दिन तक रहे सोचते, मालिक बड़ा गजब है, सिखा बैल को रखा इसने निश्चय कोई ढब है। कई दिनों तक वो इस बारे में सोचते रहे, जो Padhakku थे वो कई दिनों तक इसके बारे में सोचते रहे और फिर उन्होंने सोचा कि मालिक जो है वो बड़ा ही गजब है, यानी कि उनका जो मालिक है वो बहुत ही गजब है। सिखा बैल को रखा इसने, यानी कि उसने बैल को ज़रूर सिखा रखा है, कोई तरीका सिखा रखा है उस कोल्हू में घूमने का, निश्चय ही कोई ढब, ढब यानी कि तरीका, ढब को हम क्या बोलते हैं? तरीका। निश्चय यानी कि ज़रूर। तो इसमें उसने क्या कहा कि उसके मालिक ने बैल को ज़रूर कोई तरीका सिखा रखा है जिससे वो अपने आप ही घूमती रहती है, कोल्हू में अपने आप कोल्हू को चलाती रहती है। आखिर एक रोज़ मालिक से पूछा उसने ऐसे, अजी बिना देखे लेते तुम जान भेद ये कैसे। यानी कि एक दिन उन्होंने हार करके अपने मालिक से क्या पूछा कि आप बिना देखे कैसे ये जान लेते हो कि आपका बैल जो है वो कोल्हू का बैल जो है वो घूम रहा है, यानी कि वो अपना काम कर रहा है, आप उसे बिना देखे ये कैसे जान लेते हो। उन्होंने एक दिन ये अपने मालिक से पूछ ही लिया।
कोल्हू का यह बैल तुम्हारा चलता या उड़ता अड़ता है, रहता है घूमता, खड़ा होया पागुर करता है। यानी कि उन्होंने अपने मालिक से पूछा एक दिन कि तुम ये कैसे जान लेते हो कि तुम्हारा जो कोल्हू का बैल है वो चलता है या फिर खड़ा है, घूमता है या फिर खड़ा हो या पागुर करता है, यानी कि वो काम नहीं कर रहा, खड़ा है चुपचाप, या फिर कोई दिक्कत हो गई है, या फिर वो घूम रहा है, तुम्हें ये सब बिना देखे कैसे पता लग जाता है, तुम ये भेद को कैसे जान लेते हो। मालिक ने यह कहा, अजी इसमें क्या बात बड़ी है, नहीं देखते क्या गर्दन में घंटी एक पड़ी है। तो फिर उसके मालिक ने उसे क्या जवाब दिया कि इसमें भी कौन सी बड़ी बात है ये जानने में कि उसका जो कोल्हू का बैल है वो काम कर रहा है या नहीं। उसके मालिक ने उससे कहा कि ये कौन सी बड़ी बात है, देखते नहीं क्या इसके गर्दन में एक घंटी बंधी हुई है जिससे कि उसे पता लगता है। जब तक यह बजती रहती है मैं ना फिक्र करता हूँ, हाँ जब बजती नहीं दौड़कर तनिक पूंछ धरता हूँ। यानी कि उसके मालिक ने क्या कहा Padhakku से कि जब तक इसके गले में जो घंटी बंधी हुई है वो बजती रहती है मैं बेफिक्र रहता हूँ, मैं कोई भी फिक्र नहीं करता। हाँ जब ये घंटी बजती नहीं है तो मैं दौड़कर पूंछ तनिक पूंछ धरता हूँ, यानी कि जब ये घंटी बंधना बंद हो जाती है तो मैं एकदम से आकर के देखता हूँ कि क्या हुआ। कहा Padhakku ने सुनकर, तुम रहे सदा के कोरे बेवकूफ, मंतिक की बातें समझ सकोगे थोड़े। यानी कि फिर मालिक की ये बात सुनकर Padhakku ने क्या कहा कि तुम तो सदा से ही कोरे बेवकूफ ही रहोगे, तुम्हारे तुम्हारे को दिमाग वाली बातें कहाँ समझ में आएंगी। अगर किसी दिन बैल तुम्हारा सोच समझ अड़ जाए, चले नहीं बस खड़ा खड़ा गर्दन को खूब हिलाए। तो Padhakku ने अपने मालिक से क्या कहा कि अगर किसी दिन तुम्हारा बैल सोच समझ कर ही अड़ जाए और चले नहीं, बस खड़ा खड़ा ही अपनी गर्दन को हिलाता रहे ताकि उसके गर्दन में बंधी हुई घंटी बजती रहे और तुम्हें लगे कि वो काम कर रहा है। घंटी टुन टुन खूब बजेगी तुम ना पास आओगे, मगर बूंद भर तेल सांझ तक भी क्या तुम पाओगे। तो उसके मालिक को Padhakku ने अपने मालिक को क्या कहा कि वो बैल तो घंटी बजाता अपनी गर्दन को हिलाता रहेगा बस खड़ा खड़ा, और घंटी जो है टुन टुन बजती रहेगी और तुम पास नहीं आओगे, तुम्हें लगेगा कि बैल काम कर रहा है, और मगर तुम्हें शाम तक यानी कि सांझ यानी कि शाम तक तुम्हें तेल की एक बूंद भी नहीं मिल पाएगी। मालिक थोड़ा हंसा और बोला कि Padhakku जाओ, सीखा है यह ज्ञान जहाँ पर वहीं इसे फैलाओ। तो मालिक ने थोड़ा सा हंसकर क्या कहा Padhakku से कि जाओ, तुमने जहाँ से ये ज्ञान सीखा है, इस ज्ञान को वहीं पर जाकर के फैलाओ, इस ज्ञान को वहीं पर जाकर ही बांटो। यहाँ सभी कुछ ठीक ठाक है, यह केवल माया है, बैल हमारा नहीं अभी तक मंतिक पढ़ पाया है। यानी कि फिर उसके मालिक ने क्या कहा कि यहाँ पर सब कुछ ठीक ठाक है, ये केवल सिर्फ एक माया है, बैल जो है हमारा अभी तक उसमें इतना दिमाग नहीं है और ना ही वो अभी तक मंथिक पढ़ पाया है। तो ये थी। अब हम करेंगे एक्सरसाइज इसकी। कविता में कहानी। Padhakku ki Suj कविता में एक कहानी कही गई है, इस कहानी को तुम अपने शब्दों में लिखो। यानी कि जो हमने अभी कविता पढ़ी Padhakku ki Suj, तो इसमें एक कहानी कही गई है, तो हमें क्या करना है, इस कहानी को अपने शब्दों में लिखना है। तो आप सभी स्टूडेंट्स क्या करेंगे, इस कहानी को अपने शब्दों में लिखेंगे। तो ये सभी स्टूडेंट्स अपने आप करेंगे। उसके बाद है कवि की कविताएँ। तीसरी कक्षा में तुमने रामधारी सिंह दिनकर की कविता मिर्च का मज़ा पढ़ी थी। अब तुमने उन्हीं की कविता Padhakku ki Suj पढ़ी। यानी कि जब आप सभी स्टूडेंट्स तीसरी कक्षा में थे तो आपने रामधारी सिंह दिनकर जी की कविता मिर्च का मज़ा पढ़ी थी। तो अब आपने Padhakku ki Suj उन्हीं की एक कविता पढ़ी। तो ये अब हमसे इन्होंने प्रश्न पूछे हैं तो हमें उनका उत्तर देना है। तो पहला प्रश्न इन्होंने हमसे क्या पूछा कि दोनों में से कौन सी कविता पढ़कर तुम्हें ज़्यादा मज़ा आया? चाहे तो तुम तीसरी की कविता फिर से देख सकते हो। यानी कि अब आप सभी बच्चों ने तीसरी कक्षा में जो कविता पढ़ी और अब जो आपने कविता पढ़ी है, इसमें से आपको कौन सी कविता को पढ़कर ज़्यादा मज़ा आया? तो हमें उत्तर देना है आपको जो कविता सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। तो इसमें उत्तर है, मुझे काबुली वाला की सूझ कविता पढ़कर ज़्यादा मज़ा आया। अगला प्रश्न है, तुम्हें काबुल वाल, काबुली वाला ज़्यादा अच्छा लगा या Padhakku, या कोई भी अच्छा नहीं लगा? तो आपको क्या अच्छा लगा वो आप उत्तर में लिखेंगे, जैसे कि मुझे काबुली वाला ज़्यादा अच्छा लगा। उसके बाद है अगला प्रश्न, अपने साथियों के साथ मिलकर एक एक कविता ढूंढो, कविताएँ इकट्ठा करके कविता की एक किताब बनाओ। तो इसमें आप सभी स्टूडेंट्स को एक काम दिया गया है। इसमें क्या कहा है कि आप सब अपने साथियों के साथ मिलकर एक एक कविता ढूंढोगे और उस कविताओं को इकट्ठा कर करके कविता की एक किताब बनाओगे। तो ये सब आप स्टूडेंट्स अपने आप खुद करोगे।
उसके बाद है मेहनत के मुहावरे। कोल्हू का बैल ऐसे व्यक्ति को कहते हैं, यानी कि मेहनत के मुहावरे। तो कोल्हू का बैल ऐसे व्यक्ति को कहते हैं जो कड़ी मेहनत करता है या जिससे कड़ी मेहनत करवाई जाती है। तो इसमें क्या कहा है, इसमें एक तरह से पूछा हुआ है कि कोल्हू का बैल किस व्यक्ति को कहते हैं जो कड़ी मेहनत करता है, यानी कि जो बहुत ज़्यादा मेहनत करता है उस व्यक्ति को कोल्हू का बैल कहा जाता है, या जिससे कड़ी मेहनत, सबसे ज़्यादा मेहनत करवाई जाती है उसे कोल्हू का बैल कहा जाता है। तो मेहनत और कोशिश से जुड़े कुछ और मुहावरे नीचे लिखे हैं, इनका वाक्यों में इस्तेमाल करो। हमें नीचे मुहावरे दिए हुए हैं, हमें इनको वाक्यों में इनका इस्तेमाल करना है, हमें इन मुहावरों से वाक्य बनाना है। तो अब हम शुरू करते हैं मुहावरों से वाक्य बनाना। तो पहला मुहावरा है दिन रात एक करना। दिन रात एक करना मतलब खूब मेहनत करना। तो इसका वाक्य क्या बनेगा? नीतू ने डॉक्टर की परीक्षा पास करने के लिए दिन रात एक कर दिया। यानी कि उसने डॉक्टर की जो परीक्षा थी उसको पास करने के लिए, डॉक्टर बनने के लिए दिन रात एक कर दिया, यानी कि दिन रात मेहनत करके पढ़ाई करी। दूसरा मुहावरा है पसीना बहाना। पैसे कमाने के लिए पसीना बहाना पड़ता है, यानी कि इसका मतलब क्या है कि पैसे कमाने के लिए हमें खूब मेहनत करनी पड़ती है और मेहनत करेंगे तो पसीना भी आएगा ना, तो इसीलिए पसीना बहाना। तीसरा मुहावरा है एड़ी चोटी का जोर लगाना। मैच जीतने के लिए भारतीय टीम ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, यानी कि उन्होंने, भारतीय टीम ने क्या किया, मैच जीतने के लिए अपनी पूरी मेहनत और पूरी जोर शोर के साथ अपना एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। उसके बाद है Padhakku का नाम Padhakku क्यों पड़ा होगा। पहला प्रश्न, Padhakku का नाम Padhakku क्यों पड़ा होगा? इसका उत्तर यहाँ है। उस प्रश्न का उत्तर हमें यहाँ नीचे दिया हुआ है, तो आप सभी स्टूडेंट्स इसे यहाँ से कर सकते हैं। तो पहले का क्या उत्तर है, Padhakku का नाम Padhakku क्यों पड़ा होगा? आप अपने विचारों से उसका उत्तर देंगे। क्योंकि वह दिन रात पढ़ता रहा होगा। तो यहाँ पर क्या कहा कि Padhakku का नाम Padhakku इसीलिए पड़ा होगा क्योंकि वह दिन रात पढ़ता होगा। उसके बाद अगला प्रश्न है, तुम कौन सा काम खूब मन से करना चाहते हो, उसके आधार पर अपने लिए भी Padhakku जैसा कोई शब्द सोचो। यानी कि इसमें क्या कहा है कि आप सभी बच्चे कौन सा काम खूब मन से, यानी कि अपने पूरे मन से करना चाहते हो, उसी के आधार पर, उस काम के आधार पर अपने लिए कोई एक नाम सोचो। यानी कि जैसे Padhakku ने वो खूब तेज था, बहुत पढ़ता था, तो इसीलिए उसका नाम Padhakku बना। तो ऐसे ही आप भी कौन सा काम खूब मन से करना चाहते हो, उसी काम के आधार पर एक नाम सोचो। तो इसका उत्तर देखते हैं। ये दूसरे का है, ये पहले का है, इसीलिए उसका नाम Padhakku पड़ा होगा। तो आप कौन सा काम ज़्यादा खूब मन लगा करके करोगे? मैं चित्र बनाने का काम खूब मन से करना चाहता हूँ, इसके लिए मैं चित्रकार कहलाना पसंद करूँगा। यानी कि वो उत्तर में क्या कहा है कि मैं जो है चित्र बनाने का काम जो है खूब मन लगा करके करना चाहता हूँ, और इसके लिए क्या नाम पड़ जाएगा? चित्रकार नाम कहलाना पसंद करूँगा। यानी कि सब किस नाम से बुलाएँगे? चित्रकार, क्योंकि चित्र बनाने का काम खूब मेहनत से करना चाहता हूँ, इसीलिए। तो अगला है अपना तरीका। हाथ जब बजती नहीं दौड़कर तनिक पूंछ धरता हूँ। यानी कि यहाँ पर पूंछ धरता हूँ का मतलब क्या है? पूंछ पकड़ लेता हूँ। जब गाय, जो बैल है, उनका कोल्हू का बैल है, वो जब काम नहीं करता, खड़ा हो जाता है, तो उसका मालिक एकदम से वहाँ पर आकर के आ जाता है ना देखने के लिए, और वो क्या करता है, उसकी पूंछ पकड़ लेता है। तो नीचे लिखे वाक्यों को अपने शब्दों में लिखो। अब नीचे जो हमें वाक्य दिए हुए हैं उन्हें हमें अपने शब्दों में लिखना है। पहला है, मगर बूंद भर तेल साँझ तक भी क्या तुम पाओगे। यानी कि इसमें वो हम अपने विचार में, अपने वाक्यों में इसे चेंज करेंगे, परिवर्तित करेंगे। तो मगर बूंद भर तेल, यानी कि मगर शाम तक भी बूंद भर तेल तुम नहीं पा सके। अब इसमें कहा था इन्होंने, मगर बूंद भर तेल साँझ तक भी क्या तुम पाओगे। तो हमने इसे अपने वाक्यों में क्या लिखा कि मगर शाम तक भी बूंद भर तेल तुम नहीं पा सके। अगला है, बैल हमारा नहीं अभी तक माथिक पढ़ पाया है। यानी कि इसे हम अपने वाक्यों में कैसे लिखेंगे, हमारे बैल ने अभी तक तर्कशास्त्र नहीं पढ़ा है।
अगला है, सिखा बैल को सब रखा इसने निश्चय कोई ढब है, यानी कि इसने बैल को ज़रूर कोई तरीका सिखा रखा है। उसके बाद जहाँ ना कोई बात वहाँ भी नई बात गढ़ते हैं, यानी कि जहाँ पर कोई भी बात नहीं होती वहाँ भी मैं बात बनाने लगते थे, यानी कि वो Padhakku क्या करता था, जहाँ पर कोई भी बात नहीं होती थी वहाँ पर कोई ना कोई बात बनाने लगता था। तो इसीलिए जहाँ कोई बात नहीं होती थी वहाँ भी बात बनाने लगते थे। उसके बाद है गणना। Padhakku नई नई बातें गढ़ते थे। बताओ ये लोग क्या क्या गढ़ते हैं, यानी कि Padhakku जो था नई नई बातें बनाता था, यानी कि गढ़ते का मतलब बनाता था। तो अब जो ये लोग हैं ये क्या करते हैं, सुनार क्या करता है, गहना गढ़ता है, लुहार लोहे की चीज़ें, और ठठेरा बर्तन, कवि क्या करेगा कविता, कुम्हार क्या करेगा मिट्टी के बर्तन, और लेखक क्या करेगा कहानी गढ़ेगा। ठीक है बच्चों, ये थी एक्सरसाइज। और ये है अर्थ खोजो। अर्थ खोजो मतलब नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ अक्षर जाल में खोजो, यानी कि यहाँ पर नीचे जो शब्द दिए हुए हैं इनके इनके अर्थ जो है नीचे अक्षर जाल में दिए हुए हैं, तो हमें क्या करना है, इन्हें खोजना है। आप सभी इसमें अपने आप खोजेंगे और अगर आपको नहीं मिलेंगे तो आप इसमें से इसे देख सकते हैं। जैसे ढब, भेद, गजब, मतिक और छल। मंतिक का मतलब क्या है, तर्कशास्त्र। छल मतलब धोखा, गजब यानी कि कमाल, भेद यानी कि कोई राज, और ढब यानी कि तरीका। तो आप सभी को यहाँ पर इनके जो अर्थ हैं ये पहले से ही ढूंढ कर दिए हुए हैं, तो आप सभी भी पहले कोशिश करेंगे इसे ढूंढने की, और अगर नहीं हुए तो इसमें से आप देख सकते हैं। सो ये थी हमारी exercise. So thank you students.